तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा क्या सही में मक्का के अंदर एंजल मतलब फरिष्टे गेब्रियल की वेपन थी तो कहते हैं कि गेब्रियल जो थे उन्हें जिब्रियल अले इसलाम भी बोलते थे उन्हें ने प्रॉफेट मुहमद को एक जन्नक मतला हैवन से वेपन लाके दिये थे जो बहुत ज़्यादा डेंजरस था और बोले थे आप समाल के रखना यूज करना जब आपको काम आएगा लेकिन उन्हें यूज ने किये थे और मक्का के अंदर रख दिये थे कहते हैं कि 2012 या 15 में जब कंस्ट्रक्शन चल रहा था वो वेपन रियल में मिल गया था और वो वेपन जैसे ही मिला था एक क्रेन गिर गए थी जिसकी वज़े से मक्का के अंदर बहुत लोग मर गये थे उसके बाद से लोग ने इन्यूस को ही गायब कर दिये थे और कहते जिते भी प्रीस्ट और वो सब लोग एंटार्टिका चले गए तो रशियन सोल्जर्स वहाँ पर पहुच गये थे मक्का के अंदर लोग ने सौधी से कुछ डील किये वो चीज उठाय वेपन और एक्चि